स्वाकत है आप सभी का दर्शन 24 पर और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके आज हम आपको बताने जा रहे हैं आपके लव राशी फल के बारे में प्रेम जीवन के लिहास से आपका आने वाला सब तहा कैसे बीतेगा दरसल इस प्रेम राशी फल के अनुसार आप जान सकते हैं कि आपका रिष्टा कितना मजबूत होगा दो दिल एक दूसरे के नस्दीक आएंगे या फिर किसी तरह की रुकावट रिष्टो के बीच आने वाली है व्यवाहिक जीवन में कौन से नए मोड आने को तयार हैं साथ ही परिवारिक जीवन में आपके संबंध कैसे रहने वाले हैं इन तमाम चीजों के बारे में आपको लव राशी फल से संकेत मिल सकते हैं तो आए जवानते हैं 18 सितंबर से 24 सितंबर तक सभी जातकों का राशी फल हमारी इस खाश पेशकश में मेश राशी दामपत्य संबंधों में प्रेम और रुमांस पढ़ेगा पार्टनर्स के साथ चल रहे विवात थम सकते हैं प्रेम संबंध प्रांगण होंगे और लव पार्टनर के साथ बहतर बोर्णिंग देखने को मिलेगी दामपत्य जीवन सुख में बना रहेगा व्रिश राशी परिवार में महिलाओं की मर्यादा का ध्यान रखे और उन्हें उचित सम्मान दे इससे घर का वातवरण अच्छा होगा प्रेम संबंध को मजबूत बनाने और रिष्टे में प्रांगणता लाने के लिए अपने लव पार्टनर की भावनाओं का आदर करें दामपत्य जीवन सुख में बना रहेगा जीवन के प्रतेक छेत्र में जीवन साथी का पूरा सहीयोग समर्थन मिलता नजर आएगा मिथुन राशी जीवन साथी के साथ विवाद करने से बचे दूसरों की बातों पर बहुत भरोसा नहीं करना चाहिए रिष्टे नातों की ट्रिष्टी से ये हफ्ता आपके लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता यदि आप रेम संबंध में बने हुए हैं तो आपके रिष्टे में संबात की कमी के चलते कुछ गलत फैमिया पैदा हो सकती है एक बार फिर लव पाटन के साथ रिष्टे सामाने हो जाएंगे कामकाज की व्यस्ता और जिम्मेदारियों का निर्वाहन करने के चलते आप जीवन साथी के लिए कम समय निकाल पाएंगे करकराशी रामचुरित मानस का पार्ट करने से पारिवारिक समस्याओं का समधान पा सकते हैं जोड़िदार यदि आपका व्यापारिक साथी भी है तो समझे व्यापार को वरदान मिल सकता है भाई बेनों के साथ प्रेम और स्निहे बना रहेगा सेहत की ड्रस्टी से ये हफ्ता साम्मान बना रहने वाला है हाला कि विवाहित लोगों को अपने जीवन साथी की सेहत को लेकर मन थोड़ा चिंत रह सकता है प्रेम सम्मंद में प्रांगरता आएगी लव पार्टने के साथ सुखत समय व्यतीत करेंगे जीवन साथी अथवा लव पार्टन के साथ आप अपनी खुशियां शेयर करेंगे सिंग राशी सब तहा के मद्ध से आपको कहीं से सर्प्राइस गिफ्ट मिल सकता है यदि आपके प्रेम सम्मंद में कुछ खटास मिथास चल रही थी तो इस सफथा आपके रिष्टे पठ्वी पर आ जाएंगे और आप आपने लव पार्टन के साथ हशी खुशी पल बिताएंगे यदि आप सिंगल है तो आपके जीवन में किसी मन चाहे व्यक्ति की एंट्री भी हो सकती है कन्या राशी प्रेम संबंद के लिए ये पूरा हफ्ता अनुकूल है लव पार्टन के साथ आपके संबंद मधुर बने रहेंगे विवाहिक जीवन में प्रेम और अस्मंजस बना रहेगा तुला राशी परिवार में अनवपेक्षिक तरीके से विवात की स्थिती पैदा हो सकती है और इसके कारण आपकी चिंता बढ़ सकती है प्रेम संबंद में उतावलेपन से बचे अन्निथा समाजिक बदनामी के साथ बेबज़ागी बरिशानिया जेलनी पढ़ सकती है प्रेम प्रसंग के लिए ये सफता मिला जुला साबित होने वाला है खटी मिठी टकरार के साथ आपके रिष्टे सामान बने रहेंगे हाला कि किसी भी प्रकार की विवात से बचे और गलब फेहमियों को संबात की जरीए दूर करने का प्रयास करे धनु राशी अचानक बोली गई आपकी बात लोगों का दिल दुखी कर सकती है रिष्टे नाते की डुरस्टी से ये सफता आपके लिए अनुकूल रहने वाला है प्रेम संबन्द में आपसे विश्वास बढ़ेगा और कठिन समय में आपका लव पाटनर मददकार साबित होगा भाई भेनों के साथ असमंजस बना रहेगा जीवन साथी के साथ सुकत पल बिताने के अफसर मिलेंगे मकर राशी युवाओगा अधिकान समय मौज मस्ती करते हुए बीतेगा प्रेम प्रसंग के लिए ये सफता अनुकूल है यदि आप किसी के सामने अपनी दिल की बात रखने की सोच रहे हैं तो ऐसा कण्डे पर आपकी बात बन जाएगी वहीं पहले से चले आ रहे प्रेम सम्मंद में प्रांगडता आएगी विवाहिक जीवन सुख में बना रहेगा कुम्ब राशी ध्यान रहे कि यदि एक कदम पीछे करने पर दो कदम आगे जाने की संभावना बन रही हो तो ऐसा करने से बिलकुल ना चूके प्रेम सम्मंद को प्रांगड बनाए रखने के लिए अपने लव पार्टर की भावनाव को ठेस ना पहुचाएं और उतावले पन से बचे कठिन समय में आपका जीवन साथी आपको सही रा दिखाने के साथ आपका संभल बनेगा मीन राशी मा पक्ष की ओर से आपको अधिक प्रेम प्राप्त होगा और आप उससे भाव विभोर हो जाएंगे प्रेम सम्मंद को बहतर बनाए रखने के लिए अपने भीतर एहंकार या क्रोध लाने से बचे और अपने लव पार्टर की भावनाव की कद्र करे